Good morning dear students. Students, हम अपनी जो ये पोइम कर रहे थे, जो चैप्टर था हमारा the Fight, इसके अंदर हमने, अ, जो है पढ़ लिया था यहाँ तक, जो कि between the two but, uh, no result, uh, what are the doing for mister, मतलब वो वहाँ पूछता है उसे कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। Ranji try to be friendly with him and inviting him to join. जो रंजी होता है वो उसके साथ बहुत मतलब एक फ्रेंडली सा बिहेव करता है और उसको कहता है कि तुम भी मेरे साथ यहाँ पर ज्वाइन करो। But he was surprise as a hostile tone of the other boy who, who asserted that the pool belongs to him and he did not allow any, anybody else to enter into it. फिर उसके बाद वो क्या है, एक, अ, जो रंजी है वो सरप्राइज होता है because, अ, जो वो, अ, सामने वाला जो लड़का होता है वो उसको बहुत गंदे तरीके से उसके साथ क्या है बात करता है और उसको कहता है कि ये सिर्फ, अ, जो पूल के अंदर मैं किसी और को एंटर करने की परमिशन नहीं देता, the pool belongs to him, वो सिर्फ मेरे लिए है, and did not allow anybody else to enter, मैं किसी और को एंटर होने की परमिशन नहीं देता, ठीक है। He said that he was a worries and he could beat him Ranji if he did not run away. वो उसको क्या कहता है कि अगर तुम यहाँ से ना भागे तो मैं तुम्हें क्या है यहाँ से भगा दूँगा, अ, तुम्हारे, अ, जो है मारकर, ठीक है। रंजी वॉज नॉट अफेयर, जो रंजी होता है वो डरता नहीं है। He said that he was a fighter, Ranji कहता है तुम आओ मैं भी एक फाइटर ही हूँ। Soon a violent fight, uh, followed between, uh, between the two but with no result. दोनों के अंदर क्या है आपस के अंदर लड़ाई होनी शुरू हो जाती है, बट, बट उसका लास्ट में कोई रिजल्ट नहीं आता। Both got injuries and stretches on their bodies. दोनों का क्या है, दोनों ही बाद में घायल हो जाते हैं और दोनों की बॉडीज़ के ऊपर ही क्या मार्क्स पड़ जाते हैं, स्ट्रेचेज आ जाती हैं। In the end the two decided the stop fighting and continue the fight next day. Last में क्या है, दोनों डिसाइड करते हैं कि आज की जो Fight है यहाँ ख़त्म करते हैं, दोबारा से कल की कल यहीं से स्टार्ट करेंगे ना। Next day Ranji was not at the eager for a fight as he feel lazy and weak. Next day जब रंजी क्या है Fight के लिए तैयार नहीं होता क्योंकि वो फील करता है कैसा लेजी और वीक सा फील कर रहा होता है। At the same time he was not ready to accept defeat, और वो, अ, क्या है एक्सेप्ट भी नहीं करता, ठीक है। He his ego draw him into the pool, the boy stood face to face on the opposite side, ठीक है। वो क्या है पूल के अंदर जाता है, उसके बाद वो जो बॉय होता है वो उसको, अ, उसके फेस टू फेस खड़ा होता है उसके अपोजिट साइड में। Ranji was challenge to swim across the pool and fight. Ranji उसको चैलेंज करता है कि तुम पूल में आओ, ठीक है, अक्रॉस द पूल, पूल को अक्रॉस करते हैं और फिर लड़ते हैं। He also challenge the other boy to come to his side, वो उसको कहता है कि तुम मेरी साइड आओ। Finally Ranji divide into the water and And reached the other side. He appointed the surprise at his feet as his he himself could not uh, how to swim. He promised Ranji to make his uh, uh, Pehlwan like him. Ranji was happy uh, that he had won the day. The, uh, the amnesty gave place to love and friendship and the two friends starting helping each other. Last में क्या होता है वो दोनों uh, उसके बाद वो जो रंजी है वो प्रॉमिस करता है कि मैं पहलवान पहलवान की तरह लगूंगा। उसके बाद Ranji was happy Ranji happy होता है क्योंकि वो जीत जाता है। और जो वो लास्ट में क्या होता है जो वो दोनों होते हैं वो एनिमी ना होके फ्रेंड्स बन जाते हैं और टू फ्रेंड्स स्टार्टेड हेल्पिंग और एक दूसरे की मदद करने लग जाते हैं, वो उन दोनों के फ्रेंड्स बन जाते हैं। ये आज की जो पोइम थी, जो हमारी पोइम रह गई थी थोड़ी सी, उसको आज हमने कंटिन्यू करी। कल इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे।